Hello फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? देखो प्रेजेंट टाइम में हम सब बिल्कुल कंफ्यूज हैं, डिमोटिवेट हो रहे हैं, टेंशन में, जो बिल्कुल वाजिब है। टेंशन में होना भी वाजिब है, डिमोटिवेट होना भी वाजिब है। ये सारी बातें बिल्कुल श्योर हैं, क्योंकि अभी तक एनटीए ने कोई फिक्स नहीं किया। हमारा जो सपना है वो प्रेजेंट टाइम में अंधेरे में पड़ा हुआ है। हम लोग सभी कंफ्यूज में हैं कि एडमिट कार्ड डालेगा, कब डालेगा, एग्ज़ाम पोस्टपोन्ड होगा, क्या होगा। देखो बाकायदा एनटीए ने अपना कोई भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन ऐसा नहीं डाला जिसमें उसने ये बात कही हो। हम जो आपको इन्फॉर्मेशन देते हैं वो देते हैं ईमेल के थ्रू। हम उनको ईमेल सेंड करते हैं, वो हमें ईमेल वापस रेस्पॉन्स देते हैं, लेकिन उसमें कहीं पर भी वो ये बात नहीं लिख रखा कि ये एग्ज़ाम पोस्टपोन्ड होगा या होगा या नहीं होगा। ऐसी कोई बात नहीं बोलते वो डायरेक्टली, वो इनडायरेक्टली हमें ये बताना चाहते हैं कि एग्ज़ाम पोस्टपोन्ड होगा, ठीक है। लेकिन आज मैं आपको एक इतनी शानदार इन्फॉर्मेशन देने जा रहा हूँ, एक इतनी ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन देने जा रहा हूँ जिससे आपको हंड्रेड परसेंट हो जाएगा कि भाई एग्ज़ाम पोस्टपोन्ड हो चुका है, बिल्कुल श्योर है, आपको हंड्रेड परसेंट विश्वास हो जाएगा। लेकिन उससे पहले आपको चैनल को एक बार ज़रूर सब्सक्राइब करना होगा। दूसरी बात, यदि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हो तो हम यहाँ पर फर्स्ट पेपर की और ज्योग्राफी की इस तरीके की तैयारी कराते हैं, इतने हाई स्टैंडर्ड से तैयारी करवाते हैं, इतने सिस्टमेटिक ढंग से तैयारी करवाते हैं कि आपको फर्स्ट पेपर का और ज्योग्राफी का हीरो बना दिया जाएगा। क्या बना दिया जाएगा? फर्स्ट पेपर और ज्योग्राफी का हीरो बना दिया जाएगा। अब मैं लेके चलता हूँ ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन की ओर। देखो ये रहे डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक, जो हमारे केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री हैं, उन्होंने कल एक ये नोटिस डाला था, exam of UGC NET also postponed yesterday when NEET exam finished. ये बात है सबसे ऑथेंटिक। और जब केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक ने ये बात बोल दी कि हमारा जो एग्ज़ाम है, नेट का जो एग्ज़ाम है वो पोस्टपोन्ड हो गया है जब नीट का एग्ज़ाम फिनिश हुआ था, ठीक है। Parliament session kept after NEET exam so that no discussion should be there on exam in high covid cases and suicide, ठीक है। तो देखो ये हमारे केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री हैं और इन्होंने जब ये बात बोल दी कि भाई एग्जाम पोस्टपोन्ड हो गया है नेट का, तो समझो हंड्रेड परसेंट पोस्टपोन्ड हो गया। सपोज that मैं आपको बताता हूँ कि केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री की कितनी पावर होती है। यदि यदि एनटीए इस एग्जाम के लिए मना कर दे कि मैं इस एग्जाम को पोस्टपोन नहीं करूँगी, और केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री कह दें कि इस एग्जाम को पोस्टपोन करना पड़ेगा, तो वहाँ पर एनटीए की नहीं चलेगी, वहाँ पर चलेगी केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री की, ठीक है। वो जैसा कहेंगे उस अकॉर्डिंग होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। और यहाँ पर जो हमारे केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री रमेश पोखरियाल जी है, उन्होंने ये बात बिल्कुल डिक्लेयर कर दी कि नेट का एग्जाम पोस्टपोन्ड हो गया। ठीक है, तो अब बेफिक्र होके सो, बेफिक्र होके रहो, टेंशन लेना बंद कर दो, बिल्कुल रीस्टार्ट कर दो अपनी पढ़ाई बहुत ही शानदार तरीके से, क्योंकि अब आपका जेआरएफ हम करवा के रहेंगे हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट अब आपका जेआरएफ करवा के रहेंगे, क्योंकि अब हमें थोड़ा सा एक्स्ट्रा टाइम मिल गया। बाकी आपको मैं एक इन्फॉर्मेशन और दे देता हूँ, यहाँ पर देख लो, ये यहाँ पर देखो, एक तो ये देखो, ये बात सही है या गलत, सबसे पहले आप यहाँ पर देखो, ये यूजीसी नेट की ऑफिशियल वेबसाइट है। ठीक है, यहाँ पर देखो, we will notify you all regarding the revise date for the exam shortly, don't worry about the same, we will provide you all details regarding the exam and revise schedule timely. यहाँ पर देखो सबसे ज़्यादा फोकस करने वाली बात, रिवाइज शेड्यूल टाइमली, कि शॉर्टली, शॉर्टली का मतलब है हाल ही में, कि कुछ ही टाइम में, हो सकता है कल, हो सकता है परसों, कल या परसों में जो एनटीए है अपना रीशेड्यूल डालने वाला है, जो एग्ज़ाम का शेड्यूल है वो पूरा पूरा फिक्स करने वाला है। जैसे पहले फिक्स नहीं कर देते थे कि जून का एग्जाम इतनी तारीख को होगा, एड में फॉर्म इतनी तारीख को अप्लाई होंगे, रिजल्ट इतनी तारीख को आएगा, बिल्कुल उसी तरीके से रीशेड्यूल डालेगा, वो पूरा पूरा शेड्यूल डाल देगा, फिर उसके अकॉर्डिंग हमारे एग्जाम होंगे। तो मात्र एक या दो दिन का वेट करो, आपके पास एनटीए की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर रीशेड्यूल डाल दिया जाएगा कि एग्ज़ाम कब होता है, एडमिट कार्ड कब आता है, अगला वाला एग्ज़ाम कब होगा, उसका एडमिट कार्ड कब आएगा, उसके फॉर्म ओपन कब होंगे, उसका रिजल्ट कब आएगा, सारी सारी इन्फॉर्मेशन डाल दी जाएगी। ठीक है, तो ऐसी ऑथेंटिक और शानदार और गजब इन्फॉर्मेशन के लिए प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करो। स्टैंडर्ड तरीके की स्मार्ट स्टडी करने के लिए भी चैनल को सब्सक्राइब करो। थैंक्स देखने के लिए, बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।